अपनी नौकरी की चिंता मत कीजे, आप इसे छोड़ दीजे आपको क्या चाहिए? आपको एक छट चाहिए, मैं आपको दूँगा आपको हर दिन खाना चाहिए, मैं आपको दूँगा आपको बस इतना करना है कि बस एक जगह पर बैठना है और बिल्कुल खुश रहना है. मैं आपको जीवन भर भोजन दूँगा. क्या आप ऐसा कर सकते हैं? नहीं. आप हर दिन कुछ न कुछ जमेला करना चाहते हैं. लोग कहते हैं वो सिर्फ रोजी रोटी कमाने के लिए काम कर रहें. मैं कहता हूँ कि चिंता मत कीजे. मैं आपको रहने की जगह दूँगा. मैं आपको हर दिन खाना दूँगा. कोई परिशानी नहीं है. आपको बस इतना करना है. मैं आपकी आखों में हर दिन परम आनंद के आंसू देखना चाता हूँ, बस इतनी ही अपेक्षा है, आपको कोई काम नहीं करना है, आपको मेरी सेवा नहीं करनी है, आपको कोई चीज भी नहीं बनानी है, कुछ नहीं, बस यहाँ खुशी-खुशी बैठे रही है, हम आपको खाना देंगे, हम आपकी पूजा करेंगे, तो समस्या आपके काम में नहीं है समस्या आपके जीवन में नहीं है समस्या उस दुनिया में नहीं है जिसमें आप रहते हैं समस्या बस ये है कि आपने इसके लिए जरूरी चीजें नहीं की ताकि ये सहजता और सुन्दर्ता से चल सके जरूरी काम नहीं किया गया है और हम बस उमीद कर रहे हैं कि ये संयोग से हो जाएगा ये संयोग से नहीं होता दुनिया में बहुत से लोग सोचते हैं कि अमेरिका स्वर्ग है लेकिन यहां रहने वाले लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचते है की नहीं? हाँ या नहीं, दुनिया में बहुत से लोग अमेरिका में आने के लिए मरे जा रहे हैं अगर आप दक्षिन की सीमाओं को खोल देते हैं तो कल सुबह एक करोर लोग गुशाएंगे क्योंकि वो सोचते हैं कि यह स्वर्ग है लेकिन आप इसे वैसा महसूस नहीं कर रहे है ना? आप इसे स्वर्ग जैसा महसूस नहीं कर रहे नर्क और स्वर्ग कोई भोगोलिक जगहें नहीं है नर्क और स्वर्ग वो हैं जो आप खुद को बनाते हैं स्वर्ग के बारे में बहुत सारी बाते इसलिए हो रही है, क्योंकि तमामों लोगों ने खुद को नर्क बना लिया है। अगर आपने खुद को स्वर्ग बनाया होता, तो क्या आप स्वर्ग जाने की बात करते हैं? अगर आप यहीं बैठे बैठे, परम आनंद महसूस कर रहे होते, तो क्या आप स्वर्ख जाने के इच्छा करते हैं? एक बार ऐसा हुआ, बीस्वी सदी की शुरुवात में, एक और्थोडाक्स ग्रीक चर्च के एक बिशप थे, ग्रीक और्थोडाक्स लोगों के अपने अलग चर्च होते हैं, उनके अपने पोप हैं, जो टर्की में रहते हैं, आपको पता है तो इस संप्रदाय के एक बिशप ने भारत के योगियों के बारे में इतना सुन रखा था, कि वो भारत जाना चाहते थे लेकिन वो कभी जा नहीं पाए, क्योंकि उन्हें वहीं अपनी सेवाएं देनी थी और साथ साल की उम्र के बाद, जब वो सेमी रिटायर हुए, तब उन्हें मौका मिला और वो भारत गए तो वो दक्षिन भारत में उसी इलाके के पास आए, जहां हम हैं, और वो एक आत्मग्यानी, एक योगी से मिलना चाहते थे तो किसी ने उन्हें बताया कि उस पाहाड के उपर जाईए, वहां गुफा के पास एक योगी बैठे हैं, आप वहां जा सकते हैं तो वो किसी तरफ पैर घिसरते हुए, पाहाड पर चड़कर गुफा तक पहुँचे गुफा के सामने, एक बुजूर्ग वैक्ती, अपने चेहरे पर एक मधुर मुस्कान के साथ, आखें बंद किये वे बैठे थे बिशप ने जाकर उन्हें शास्टांग प्रणाम किया वो ऐसा नहीं कर सकते, वो इन बातों के लिए नहीं बने थे लेकिन उन्हें बताया गया था कि अगर आप भारत जाएंगे, तो आपको इस तरह लेट ना होगा तो उन्होंने लेट कर प्रणाम किया और फिर चारों हाथ पैरों का इस्तमाल करते वे उठे योगी ने उन्हें आशर इसे देखा जाहिर है, बिशप ने पहले कभी ऐसा नहीं किया था तो योगी मुस्कुराए तब बिशप ने कहा, मैं एक बिशप हूँ, मैंने लंबे समय तक चर्च में सेवा किये लेकिन मेरे पास कुछ सवाल है, क्या आप जवाब दे सकते हैं? योगी मुस्कुराए और कहा, हाँ जो भी सवाल है पूछिए तब बिशप ने पूछा, जीवन क्या है? साट साल की उम्र में? जीवन क्या है? योगी ने आखे बंद की और आनंद से भर कर कहा, जीवन बसंत की बयार में चमेली की सुगन्द की तरह है और ये कहते कहते उनकी आखों में आनंद के आंसु आ गए तब बिशप ने कहा, नई, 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 हमारे पोप ने हमें बताया है, कि जीवन एक कांटे की तरह है और हमें इसे त्याग देना चाहिए और यहां तक कि इसा मसी ने प्रती के तौर पर कांटों का ताज पहना था तो आप ये कैसे कह रहे हैं? हमारे पोप ने दूसरी बात कही है योगे ने उसे देखा और मुस्कुरा कर कहा वो उनका जीवन है तो आप इसे क्या बनाते हैं? वो इस पर निर्भर नहीं है कि आप कहां है, आप कौन है आप इसे क्या बनाते हैं? ये बस आपके उपर निर्भर है तो क्या आपने जरूरी प्रक्रिया तैयार की है, क्या आपने जरूरी सिस्टम बनाया है, क्या आपने अपने भीतर जरूरी सामगरी पैदा की है, जो इसे पसंत की बयार में चमीली की सुगन की तरह बना सके न कि एक काटा अगर ये काटा है तो हमें इसे निकाल फेकना चाहिए है की नहीं? कर दो हमें इसे निकाल फेकना चाहिए